हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने यहाँ पर बात करेंगे जो आज के दिन यूरोपियन क्रिकेट लीग का ग्रुप सी का दूसरा मैच होगा जो खेला जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ओल्टन और ओल्ड विक्टोरियंस के बीच में मुकाबला खेला जाएगा। मैच जो है स्टार्ट होगा शाम को साढ़े पांच बजे। ग्रुप सी का ये मैच नंबर सात होने वाला है वैसे, और सेम वेन्यू पर मैच खेला जाएगा जहां पर अब तक के सारे के सारे मैच खेले गए हैं। सबसे पहले भाइयों, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी टेलीग्राम चैनल पे ही आने वाली है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा, और दोनों जगह से आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। सबसे पहले बात करूं पिच रिपोर्ट की, तो देखो आर्टिफिशियल विकेट, विकेट रहता है। पहले मैच में जो मैंने आपको बताया पिच रिपोर्ट में कोई ज्यादा बात करने की यहाँ पर चीज है नहीं। सबसे पहले आप देखो प्लेइंग इलेवन ओल्ड विक्टोरियंस की टीम की कि लास्ट मैच के अंदर इनकी क्या प्लेइंग इलेवन खेली थी और क्या इनका बैटिंग ऑर्डर रहा था। तो लास्ट मैच में इनकी तरफ से ओपन किया जॉन्टी जिनर और चार्ली बैनन ने। फिर आए थे यहाँ से देख सकते हो Edward Giles, James Duckett, Grant यहाँ से Donaldson, Luke Gletchin, Jamie Watling, Scott Simpson, Robert Duckett, Theo Poleman और मैथ्यू वेब। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग अपन स्टैट्स भी देखेंगे। कल इनकी टीम ने दो मुकाबले खेले थे, पहला मैच इनकी टीम हारी, दूसरा मैच इनकी टीम यहाँ पर जीती है। ठीक ठाक सा इनका परफॉर्मेंस रहा है। ओपन इनकी तरफ से करेंगे जॉन्टी जीनर और यहाँ से चार्ली बेन, और दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जॉन्टी जीनर आप देखो पहले में तेरह, दूसरे में तेईस है। इससे पहले टी टेन में छह मैच में एक सौ पचपन रन है, बहुत शानदार रिकॉर्ड है, इंपॉर्टेंट पिक है। चार्ली बेंच सात, सत्रह और पैंतालीस नो डाउट है। टी टेन में इससे पहले छह मैच में एक सौ तिहत्तर, तैंतालीस का एवरेज है, इंपॉर्टेंट पिक है आपके लिए मेरे हिसाब से। एडवर्ड गाइल्स बैटिंग प्लस दो ओवर की बॉलिंग कर रहा है। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो इस प्लेयर को आप जरूर टीम में रखना। पहले मैच में एक रन एक विकेट है, दूसरे में चार रन जीरो विकेट है। दो हज़ार बाईस के अंदर अगर आप देखोगे अपने क्लब के लिए टी ट्वेंटी में पांच मैच में निन्यानवे रन छह विकेट है, और दो हज़ार तेईस में तीन मैच में अट्ठावन छह विकेट है। तो बॉलिंग अच्छी खासी ये करवा सकता है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। जेम्स डकेट पहले में सत्रह जीरो विकेट, दूसरे में उन्नीस एक विकेट है। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीजें कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। क्लब टी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस में चार मैच में बत्तीस पांच विकेट है। ग्रांट डोनाल्डसन नीचे खेल रहे हैं, पहले मैच में बैटिंग नहीं आई, दूसरे में सॉरी दूसरे में बैटिंग नहीं आई, पहले में खेले नहीं। ओडीटी दो हज़ार तेईस में दो मैच में बेहतर चार विकेट है। ल्यूक ग्लेचिन पहले में ग्यारह, दूसरे में नौ बैटिंग है। क्लब टी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस में एक मैच में तिरपन है। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये नंबर पांच पे खेल रहे हैं, ये नंबर छह पे खेल रहे हैं, जो कि मेरे हिसाब से नीचे है, तो उतने इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। यहां से जो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए अभी के लिए है वो है जॉन्टी जीनर है, चार्ली बैनन है, जेम्स डकेट है। एडवर्ड गाइल्स को आप टीम में जरूर रखना अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है, अदरवाइज आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए आप इन चार प्लेयर को यहाँ पर इंपॉर्टेंट मान सकते हो। अब बात करते हैं जो इनके नेक्स्ट प्लेयर है प्लेइंग इलेवन के उनकी, तो नंबर सात पर आएंगे जेमी, यहाँ से जेमी वॉटलिंग, जिनका उतना खास रिकॉर्ड है नहीं, पहला खेले नहीं, दूसरे में इनकी बैटिंग नहीं आई थी। क्लब टी ट्वेंटी दो में एक मैच में एक रन है। स्कॉट सिम्पसन बॉलिंग करवा सकते हैं, पहले में एक रन दो विकेट है, दूसरे में एक विकेट है। क्लब टी ट्वेंटी में तीन मैच में चार रन एक विकेट है, बॉलिंग करवाते हैं, अच्छे खासे ये बॉलर है। रॉबर्ट डकेट पहले में बारह रन जीरो विकेट है, दूसरे में नो बैटिंग है। क्लब टी ट्वेंटी दो हजार तेईस में चार मैच में उनतालीस रन एक विकेट है। थियो पुलमैन पहले में खेले नहीं, दूसरे में एक विकेट है। टी टेन के अंदर दस मैच में सात विकेट है, बारह ओवर डाल के खेलेंगे तो बॉलिंग करवाएंगे, ये चीज आप ध्यान में रखना। मैथ्यू वेब दो मैच में पांच विकेट है, बहुत कमाल की बॉलिंग इन्होंने करवाई है। तो देखो चार प्लेयर मैंने आपको पीछे इंपॉर्टेंट यहाँ पर बताए थे। अब देखो यहाँ से इंपॉर्टेंट है, एक तो स्कॉट सिम्पसन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से थियो पुलमैन इंपॉर्टेंट है और उसके अलावा मैथ्यू वेब इंपॉर्टेंट है। तो टोटल सात प्लेयर इनकी टीम में ऐसे हैं जिनको आप टीम में ट्राई करके चल सकते हो। तीन प्लेयर यहाँ है, चार प्लेयर मैंने आपको पीछे बताए थे। अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स हैं। लास्ट मैच के अंदर अगर आप देखोगे ना, पावर प्ले में इनकी तरफ से बॉलिंग कराई थी स्कॉट सिम्पसन और ई गाइल्स ने। डेथ के अंदर यहाँ पर आया था ई गाइल्स, टी पुलमैन और मैथ्यू वेब यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दूसरी टीम की प्लेइंग इलेवन और उनके बैटिंग ऑर्डर की। तो देखो ओल्टन की जो टीम है, टीम इनकी भी बहुत अच्छी है। इनकी तरफ से देखो ओपन कर रहे हैं यशोथरन और उनके साथ में आ रहे हैं रेहान स्तनकजाई, ये दोनों ओपन कर रहे हैं। फिर आ रहे हैं यहाँ से मलियन स्तनकजाई, फिर आएंगे यहाँ से नुआन बतांगला, दियोन जॉनसन, मुरलीधरन गनान सेकरम, इनके अलावा सईद वरीदू, प्रतीप राज, नयम स्तनकजाई, अली उस्मान और जमल स्तनकजाई। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग अपन स्टैट्स भी देखेंगे, जिससे अपन को सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। तो देखो कल इनकी टीम ने दो मुकाबले खेले, दोनों मुकाबले इनकी टीम जीती है। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि भाई टीम इनकी भी बहुत अच्छी है और अच्छा इनका परफॉर्मेंस है। यशोधरन देखो पहले में जल्दी आउट हुआ सत्रह पे, दूसरे में भी जल्दी आउट हुआ दो रन पे, लेकिन ये प्लेयर बहुत अच्छा है इससे और इसको आप रिस्क ले सकते हो इस प्लेयर पे। दो हजार तेईस में चौदह मैच में तीन सौ दस बाईस का एवरेज है। रयान स्तनकजाई सीबीसी का चॉइस वाला प्लेयर है क्योंकि ओपन के साथ साथ बॉलिंग दे रहा है। पैंसठ एक विकेट है पहले में, दूसरे में बावन एक विकेट है। टी टेन के अंदर चौदह मैच में दो सौ एक दस विकेट है। बहुत अच्छा रिकॉर्ड है क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीजें कर रहा है, इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मलियर स्तनकजाई ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है। पहले में एक रन एक विकेट है, दूसरे में उनासी दो विकेट है। दो हजार तेईस में इक्कीस मैच में तीन सौ पैंतालीस सत्रह विकेट है। नुआन बतांगला पहला खेला नहीं, दूसरे में दो है, उतना खास रिकॉर्ड इसका है नहीं। नंबर पांच पर आएंगे डियोन जॉनसन, एक बहुत अच्छे बॉलर, बॉलिंग फर्स्ट में आप बिल्कुल मिस मत करना। पहले में पच्चीस एक विकेट है, दूसरे में जीरो जीरो विकेट है। दो हजार तेईस में पंद्रह मैच में एक सौ निन्यानवे सात विकेट है। मुरलीधरन है, पहले में जीरो जीरो विकेट, दूसरे में दस रन है, नीचे बैटिंग कर रहे हैं नंबर छह पे, तो उतने इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। दो हजार तेईस में पंद्रह मैच में दो सौ रन सोलह का एवरेज है। तो यहां से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है इनकी तरफ से वो है देखो रेहान स्तनकजाई है, इसको अगर आप चाहो तो रख सकते हो, यशोधरन को चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो।
मलियर स्तनकजाई है, इसके अलावा डियोन जॉनसन है। तो पहले छह में से ये चार प्लेयर मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाले हैं, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। अब बात करते हैं जो इनके नेक्स्ट प्लेयर है प्लेइंग इलेवन के उनकी, तो सईद वरीदो आएंगे यहाँ पर नंबर सात पर, जो कि इनके विकेट कीपर है। पहले में तेईस नो डाउट, दूसरे में एक नो डाउट है, साथ के साथ विकेट कीपिंग के भी पॉइंट आपको देगा। प्रतीप राज दो मैच में एक ही ओवर डाला है, कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। दो हज़ार तेईस में पंद्रह मैच में चौरानवे, मात्र दो विकेट है, क्योंकि बॉलिंग बहुत ही कम करवाता है। इसका काम है बैटिंग करना, बैटिंग भी नीचे करना है। नईम स्तनकजाई दोनों में नो बैटिंग है। अली उस्मान बॉलिंग फर्स्ट में इंपॉर्टेंट है, दो मैच में एक ही विकेट है, लेकिन बॉलिंग करवा सकता है। दो हज़ार तेईस में चार मैच में पांच विकेट है, ओवरऑल बारह मैच में पंद्रह विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो आप इनको। जमल स्नकजाई दो मैच में दो विकेट है, दस मैच में दस विकेट है, इससे पहले ऑफ स्पिन बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे। तो यहां से इंपॉर्टेंट कौन है? देखो बॉलर्स में सिर्फ दो ही बॉलर इनके पास है, तो जमल स्तनकजाई और दूसरा अली उस्मान, दोनों को आप ट्राई कर सकते हो जब इनकी टीम पहले यहाँ पर बॉलिंग कर रही है तब। अब यहाँ पर देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये इनके बेंच के प्लेयर्स हैं। लास्ट मैच के अंदर इनकी तरफ से पावर प्ले में बॉलिंग कराई अली उस्मान और मलियर स्तनकजाई ने। डेथ में यहाँ पर आए थे रेहान स्तनकजाई, मलियर स्तनकजाई और यहाँ से जे स्तनकजाई डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। अब देख लेते हैं इनकी डेमो टीम, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है जरूर कर लो, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट यहीं पर आएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। तो डेमो टीम में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो विकेट कीपिंग सेक्शन से सईद वरीदू को रखा है, बैटिंग सेक्शन से जॉन्टी जीनर और सी बैनन को रखा है, ऑलराउंडर सेक्शन से Rayan Stanekzai, D Johnson, Maliyar Stanekzai, James Duckett को रखा है और बॉलिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर अली उस्मान, जे स्तनकजाई, मैथ्यू वेब और स्कॉट सिम्पसन को रखा है। Captain Rayan Stanekzai, vice captain Maliyar Stanekzai है, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।